Hello students, welcome to Adl Pharmacy YouTube channel. Friends, बहुत से स्टूडेंट्स का डाउट था कि एग्जाम का जो पेपर आने वाला है वो किस टाइप का पेपर आने वाला है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आपका डी फार्मा का जो एग्जाम पेपर आने वाला है वो आपका किस टाइप में पेपर आने वाला है। तो स्टूडेंट्स आपको बता दूं कि बीटीयूपी बोर्ड ने इसकी लिस्ट बनाकर सभी कॉलेजों को भेज दी है। और फ्रेंड्स आपको बता दूं कि डी फार्मा के स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। और दोस्तों क्या है वो बड़ी खबर, तो चलिए वीडियो में आपको आगे बताने वाले हैं। और दोस्तों आपको बता दूं कि बीटीयूपी बोर्ड ने जो एग्जाम का जो टाइम टेबल जारी कर दिया है, साथ ही साथ बीटीयूपी बोर्ड ने जो है क्वेश्चंस की जो है मॉडल पेपर भी जारी कर दिया है कि किस आधार पर आपका क्वेश्चंस आने वाले हैं, क्या आपके क्वेश्चन जो आने वाले हैं वो लॉन्ग क्वेश्चन आने वाले हैं, शॉर्ट या वेरी शॉर्ट, यानी कि किस टाइप में आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों अब आपको आगे बताने वाले हैं कि आपके एग्जाम में किस तरह के पेपर आने वाले हैं। एंड दोस्तों आपको बताएंगे कि क्या है वो डी फार्मा के स्टूडेंट्स के लिए बड़ी खबर। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं कि बीटीयूपी बोर्ड ने सभी कॉलेजों को जो डाटा भेजा है, यानी कि उस डाटे में जो भेजा है, उस डाटा में उन्होंने भेजा है कि डी फार्मा के स्टूडेंट्स का जो है मॉडल पेपर किस तरह से आने वाला है। और दोस्तों आपको बता दूं कि बीटीयूपी बोर्ड ने यूपी के सभी कॉलेजों में ये नोटिफिकेशन भेज दिया है कि आपका पेपर जो आने वाला है किस पैटर्न पर आने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं पैटर्न जो कि बीटीयूपी बोर्ड ने अभी फिलहाल में जारी किया है। और दोस्तों आपको बता दूं कि इस पैटर्न को देखकर आप अपने एग्जाम की अच्छी तरह से तैयारी कर पाएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों पार्ट ए। दोस्तों पार्ट ए में जो आपके लॉन्ग क्वेश्चन आने वाले हैं, और दोस्तों लॉन्ग क्वेश्चन जो आपके लिए आने वाले हैं वो सिक्स क्वेश्चन आने वाले हैं और प्रत्येक क्वेश्चन आपका पाँच नंबर का होने वाला है। इसलिए दोस्तों ये तीस नंबर का आपका जो है पार्ट ए होने वाला है। एंड दोस्तों जो आप पार्ट ए होने वाला है इसमें आपके सभी लॉन्ग क्वेश्चंस आने वाले हैं। और दोस्तों बीटीयूपी बोर्ड ने जो पैटर्न जारी किया है, चलिए उसके बारे में आगे भी जानने वाले हैं। दोस्तों पार्ट बी में दिया गया है, इसमें ग्यारह क्वेश्चंस आपको आने वाले हैं, जिसमें से आपको दस क्वेश्चंस करने हैं एंड आपका प्रत्येक क्वेश्चन जो है वो आपका तीन नंबर का होने वाला है। तो कुल मिलाकर पार्ट बी आपका तीस नंबर का होने वाला है, जिसमें से कुल मिलाकर आपको दस क्वेश्चन करने हैं। एंड दोस्तों नेक्स्ट आने वाला आपका पार्ट सी। पार्ट सी में आपको दी जाएंगे multiple choice questions and one line questions and fill in the blanks, यानी कि दोस्तों इसमें वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस आपको पूछ लिए जाएंगे। और दोस्तों आपको बता दूं कि इसमें टोटल बीस क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए जाते हैं, जो कि आपका प्रत्येक क्वेश्चन जो है एक एक नंबर का होने वाला है। तो कुल मिलाकर पार्ट सी आपका बीस नंबर का होने वाला है। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि डी फार्मा का पेपर अस्सी नंबर का होने वाला है और बीस नंबर आपको कॉलेज द्वारा भेजे जाते हैं। तो ये थी डी फार्मा के स्टूडेंट्स के लिए सबसे बड़ी खबर कि आपका जो है बीटीयूपी बोर्ड ने एग्जाम का पैटर्न जारी कर दिया है। तो आप देख रहे होंगे कि बीटीयूपी बोर्ड ने जो पैटर्न जारी कर दिया है इसमें part A, part B and part C जारी कर दिया है, जिसमें पार्ट ए से आपसे लगभग आपसे छः क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं एंड पार्ट बी से आपसे लगभग दस क्वेश्चंस आपको करने होते हैं एंड पार्ट सी में आपको लगभग बीस क्वेश्चंस करने होते हैं। और दोस्तों टोटल मिलाकर यहाँ आपका जो एग्जाम का पेपर होने वाला है अस्सी नंबर का पेपर होने वाला है। तो दोस्तों ये थी डी फार्मा की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।